नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका PathFinder Study Point में। तो UPSSSC की अगली परीक्षा यानी ग्राम विकास अधिकारी, ग्राम पंचायत अधिकारी, समाज कल्याण पर्यवेक्षक, लेखपाल, जूनियर असिस्टेंट, कृषि प्राविधिक सहायक, ये सभी में जीके एक कॉमन टॉपिक है और सभी में लगभग एक जैसा ही पैटर्न है। तो उस पर आधारित करते हुए हम लोग आज से जो है मॉडल पेपर्स स्टार्ट करेंगे, जिसमें 50 क्वेश्चन मॉडल पेपर के जो आपके सिलेबस के अनुसार हैं, पैटर्न पर आधारित, उसको हम लोग सॉल्व करेंगे। और इसी तरह से हिंदी और रीजनिंग के भी जो है मॉडल पेपर्स हम लोग स्टार्ट करेंगे। तो चलिए आज शुरुआत है। मुस्लिम लीग अंतरिम सरकार में कब शामिल हुई? तो मुस्लिम लीग ने सबसे पहले जो है सरकार में फॉर्मेशन में अपनी भागीदारी से मना कर दिया था, लेकिन बाद में 26 अक्टूबर 1946 को वो मुस्लिम लीग जो है अंतरिम सरकार में शामिल हो गई थी। पौंडीचेरी को किस संविधान संशोधन के द्वारा भारतीय गणराज्य में शामिल किया गया था? चौदहवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बासठ के द्वारा पौंडीचेरी को भारत का एक अभिन्न अंग बना लिया गया था। सरकारी सेवाओं की गई सेवा के लिए प्रदान किए जाने वाला सर्वोच्च नागरिक अलंकरण या पुरस्कार कौन सा है? पद्म विभूषण। पद्म विभूषण ऐसे व्यक्तियों को दिया जाता है जो सरकारी सेवा में होते हुए जो है उत्कृष्ट योगदान करते हैं। राज्य का राज्यपाल मंत्रिपरिषद के परामर्श से स्वतंत्र यानी अपने विवेक से या स्वविवेक से कौन-कौन से कार्य कर सकता है? तो आप लोग जानते हैं पॉलिटी में कि राज्यपाल की अगर शक्तियों को देखा जाए तो राज्यपाल की विवेकाधीन शक्तियां राष्ट्रपति से कहीं अधिक होती हैं। तो विधानसभा में सरकार को बहुमत सिद्ध करने के लिए कह सकता है वो, अल्पमत वाले मुख्यमंत्री को बर्खास्त कर सकता है सीधे, भारत के राष्ट्रपति के विचारार्थ किसी विधेयक को आरक्षित करने के लिए भेज सकता है जो अनुच्छेद 200 में दिया हुआ है, और विधायिका द्वारा पारित किसी भी विधेयक को पुनर्विचार हेतु वापस भेज सकता है। ये सब उसके स्वविवेक पर निर्भर करता है। इसके लिए उसको राज्य के मंत्रिमंडल या मंत्रिपरिषद से कोई भी सलाह लेने की आवश्यकता नहीं होती है। भारत के प्रथम सामुदायिक मंत्री कौन थे? श्री एस के डे। ये भारत के प्रथम सामुदायिक मंत्री थे। पंचायतों का के निर्वाचन का जो नियंत्रण होता है वो किसके द्वारा किया जाता है? वो राज्य निर्वाचन आयोग द्वारा किया जाता है। राजा जिसने पाटलिपुत्र नगर को बसाया था या उसकी स्थापना की थी, उदयन। पुनर्जन्म सिद्धांत का पहला स्पष्ट उल्लेख कहाँ पर मिलता है? बृहदारण्यकोपनिषद में पुनर्जन्म सिद्धांत का पहला स्पष्ट उल्लेख मिलता है।
नासिक में कुंभ मेला लगता है कहाँ पर? गोदावरी नदी के तट पर। सल्तनत काल में भू राजस्व का सर्वोच्च अधिकारी कौन होता था? तो सल्तनत काल में भू राजस्व का जो सबसे सर्वोच्च अधिकारी चौधरी कहलाता था। उत्तर प्रदेश न्यायिक प्रशिक्षण एवं अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? ये लखनऊ में स्थित है। उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक मेलों का आयोजन किस जिले में होता है? तो सबसे ज़्यादा मेले मथुरा में लगते हैं, लगभग छियासी मेले मथुरा में प्रतिवर्ष आयोजित होते हैं। उत्तर प्रदेश का सबसे कम अनुसूचित जनजाति वाला जिला कौन सा है? सबसे कम अनुसूचित जनजाति बागपत में पाई जाती है। उत्तर प्रदेश संगीत नाटक अकादमी की स्थापना किस वर्ष हुई थी? 1969 में हुई थी। और इस जो कहाँ पर है ये अकादमी, ये लखनऊ में स्थित है। इसका पूर्व नाम भी कभी पूछा जा सकता है। तो उत्तर प्रदेश संगीत नाटक नाट्य अकादमी इसका पहले का नाम था और जिसकी ओरिजिनली स्थापना उन्नीस में हुई थी। उत्तर प्रदेश चलचित्र निगम, चलचित्र यानी सिनेमा, तो चलचित्र निगम की स्थापना उत्तर प्रदेश में 1975 में हुई थी। कुछ पुस्तकें और उनके लेखक देखते हैं। लज्जा किसके द्वारा लिखी है? लज्जा तस्लीमा नसरीन के द्वारा लिखी है, जो बांग्लादेश की देसी जो है नॉवलिस्ट हैं। द फ्यूचर ऑफ इंडिया ये बिमल जालान द्वारा लिखी गई है, जो कि भारत के पूर्व आरबीआई के गवर्नर थे। दास कैपिटल कार्ल मार्क्स की रचना है और गार्डनर एक काव्य संग्रह है जो रविन्द्रनाथ टैगोर के द्वारा लिखा गया है। फुल फॉर्म्स कुछ देखते हैं। नाटो का फुल फॉर्म क्या है? North Atlantic Treaty Organisation. NREGP यानी National Rural Employment Guarantee Programme, ये इसका जो है फुल फॉर्म हो गया। सीडीएमए जो एक मोबाइल की टेक्नोलॉजी होती है, तो कोड डिवीजन मल्टीपल एसेस, ये इसका फुल फॉर्म हो गया। सीटीबीटी जो न्यूक्लियर टेस्ट को बैन करने से संबंधित है, तो इसका फुल फॉर्म हो गया कंप्रिहेंसिव टेस्ट बैन ट्रीटी। अर्थशास्त्र के क्षेत्र में प्रथम नोबेल पुरस्कार किसने जीता था? जॉन ट्रिनब्रेगन और रेगनार फ्रिस्क, इन दोनों को सम्मिलित रूप से 1969 में अर्थशास्त्र का पहला नोबेल पुरस्कार दिया गया था। 27 जून को कौन सा दिवस मनाते हैं हम लोग? विश्व मधुमेह दिवस 27 दिवस को होता है। 22 अप्रैल को विश्व पृथ्वी दिवस होता है। 15 मार्च विश्व उपभोक्ता दिवस होता है और 24 दिसंबर राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस होता है। तो ऐसे दिवस जो विश्व और राष्ट्रीय स्तर दोनों पे मनाए जाते हैं उनको अच्छे से हमेशा याद कीजिएगा, क्योंकि उसमें कंफ्यूजन हो सकती है। विश्व पर्यावास दिवस या वर्ल्ड हैबिटेट डे इसका एक निर्धारित तिथि नहीं होती है, ये हर साल अक्टूबर महीने के प्रथम सोमवार को मनाया जाता है। कीटों को भगाने के लिए नैफ्थलीन की गोली, नैफ्थलीन आप जानते हैं सभी घरों में यूज होता है लगभग, सफ़ेद रंग की गोलियाँ होती हैं जो हम लोग अपनी अलमारियों, कपड़ों इत्यादि के पीछे रख देते हैं। तो ये गोली कहाँ से प्राप्त होती है, किस पदार्थ से प्राप्त होती है? ये गोली कोलतार से बनाई जाती है। कोलतार कोयले का एक उप उत्पाद होता है। वाहन द्वारी द्वारा तय की गई दूरी का मापन किस यंत्र द्वारा या किस उपकरण द्वारा किया जाता है? ओडोमीटर के द्वारा। जनगणना 2011 के अनुसार सर्वाधिक लिंगानुपात वाला धार्मिक समुदाय भारत का कौन सा है? ईसाई समुदाय, जिसमें लिंगानुपात 1023 है। सर्वप्रथम पारिस्थितिकी स्तूप या इकोलॉजिकल पिरामिड की संकल्पना किसने प्रस्तुत की थी? चार्ल्स एल्टन ने। मित पोषणी, इंग्लिश में इसको कहते हैं ओलिगोट्रॉफिक झील का उदाहरण कौन सा है? तो जो राजस्थान की सांभर झील है वो एक मित पोषणी झील का उदाहरण है, क्योंकि एक ये इसको लवणी झील भी कहते हैं। मित पोषणी झील की विशेषता क्या होती है? तो इसमें न्यूनतम प्राथमिक उत्पादकता जो है सबसे जो है कम होती है, यानी प्राथमिक उत्पादकता न्यूनतम होती है। नाइट्रोजन के यौगिकीकरण की क्या प्रक्रिया होती है? नाइट्रोजन का अमोनिया में परिवर्तन होना, ये भी नाइट्रोजन यौगिकीकरण की श्रेणी में आता है। और नाइट्रोजन का नाइट्रेट में परिवर्तन, ये भी नाइट्रोजन यौगिकीकरण कहलाता है। कठोर जल को मृदु बनाने के लिए, यानी हार्ड वाटर को नॉर्मल पेयजल बनाने के लिए कौन सा अपमार्जक या डिटर्जेंट यूज किया जाता है? तो सोडियम ट्राइपोलीफॉस्फेट का इसके का इसके लिए यूज किया जाता है। विश्व मौसम संगठन यानी वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन का मुख्यालय कहाँ पर है? जेनेवा में है। जीवाणु में राइबोसोम किस प्रकार का होता है? तो जीवाणु या बैक्टीरिया में सेवेंटी एस टाइप का राइबोसोम पाया जाता है। नोस्कापीन, नोस्कापीन एक जो है मेडिकल जो है सब्सटेंस है जो मेडिसिन बनाने में यूज होता है, और इसका प्रमुख क्या कार्य है? कफ सप्रेसिव है, यानी कफ सिरप वगैरह इत्यादि में इसका यूज होता है। तो नोस्कापीन किससे प्राप्त होता है? नोस्कापीन पोस्ता से प्राप्त होता है। पोस्ता को हम पॉपी के नाम से भी जानते हैं। इमारती लकड़ी को नष्ट करने वाला कवक या फंजाई कौन सा है? उसको पॉलीपोरस नाम से जानते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? प्रोटीन का नामकरण किसने किया था, यानी प्रोटीन का नाम किसने दिया था? प्रोटीन बर्जीलियस और मुल्डर, ये दो साइंटिस्ट हैं, बायोलॉजिस्ट, इनके द्वारा प्रोटीन का नामकरण किया गया था। रक्त में यूरिया का सामान्य स्तर कितना होना चाहिए? तो मानव रक्त में यूरिया का सामान्य स्तर 20 से 40 मिलीग्राम पर 100 लीटर होना चाहिए। शरीर को अम्लीय, शरीर में अम्लीयता और क्षारीयता यानी एसिडिटी और एल्कलिनिटी के बीच में संतुलन स्थापित करने वाला तत्व कौन सा है? फास्फोरस। नियंत्रण का विज्ञान या साइंस ऑफ कंट्रोल किसको कहते हैं? साइबरनेटिक्स के नाम से जानते हैं नियंत्रण के विज्ञान को। यदि तांबे के तार को खींचकर दोगुना लंबा कर दिया जाए तो उसका प्रतिरोध या रेजिस्टेंस कितना हो जाएगा? चार गुना हो जाएगा। मैक्सिको की मुद्रा क्या है? पेसा है। ऑस्ट्रिया की मुद्रा सीलिंग है। जापान की मुद्रा येन है। सऊदी अरब की मुद्रा रियाल है। आईएसओ 14001 ये प्रमाण पत्र किनको जारी किया जाता है? तो ये एक अंतर्राष्ट्रीय स्तर का प्रमाण पत्र है जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर की प्रदूषण नियंत्रण प्रणाली स्थापित करने वाली औद्योगिक इकाइयों यानी इंडस्ट्रियल यूनिट्स को दिया जाता है। सुमेलन करना है इस क्वेश्चन में। हरा सोना किसे कहते हैं? अफीम को कहते हैं। झूठा सोना या फूल्स गोल्ड ये पायराइट्स को कहते हैं। फलों का राजा आम को कहा जाता है और फलों की रानी लीची को कहा जाता है। लखनऊ 49 ये किस फसल की या किस जो है पौधे की एक किस्म है? ये अमरूद की एक उन्नत किस्म है और बहुत ही फेमस है ये। कैंकर रोग किस पौधे में होता है? नींबू में कैंकर रोग होता है, जिसको सिट्रस कैंकर के नाम से भी जानते हैं। जेली बनाने के लिए फलों में किस पदार्थ की मात्रा पर्याप्त होनी चाहिए? तो पैक्टिन, पैक्टिन जो है एक पॉलीसेकेराइड होता है। पैक्टिन की मात्रा अगर ज़्यादा होती है तभी जो है फलों से जेली बनाई जा सकती है। उत्तर प्रदेश में किसान मित्र योजना का शुभारंभ कब हुआ था? 18 जून सन 2001 में उत्तर प्रदेश में किसान मित्र योजना का प्रारंभ किया गया था। पौध संरक्षण, संघ रोग एवं भंडार निदेशालय ये कहाँ पर स्थित है? ये फरीदाबाद हरियाणा में स्थित है। छठवां विश्व धर शिखर शहर शिखर सम्मेलन 2018 कहाँ पर आयोजित हुआ? तो ये हाल ही में अभी सिंगापुर में इसका आयोजन हुआ था। वैश्विक नवाचार सूचकांक 2018 में भारत का कौन सा स्थान है? सत्तावनवां स्थान है और प्रथम स्थान पर इसमें स्विट्जरलैंड है। बिजनेस फर्स्ट पोस्ट पोर्टल, ये एक पोर्टल है या इसको वेबसाइट भी आप कह सकते हैं, जो उद्यमियों को प्रस्तावित प्रोत्साहित करने के लिए लॉन्च किया गया है। ये पंजाब सरकार ने अभी हाल ही में 7 जून 2018 को लॉन्च किया है। अभी हाल ही में निधन हुआ है पंडित बुद्धदेव दास गुप्ता का। तो ये क्या थे? एक प्रसिद्ध सरोद वादक थे।
प्रधानमंत्री अनुसंधान अध्येता योजना हेतु कितने बजट को मंजूरी दी गई है? 1650 करोड़ रुपए के बजट को मंजूरी दी गई है। उत्तर प्रदेश सरकार की योजना प्रकाश है तो विकास है, इसका प्रारंभ हुआ था 25 दिसंबर 2017 को और इसका जो प्राविधान है पैंतीस हजार वार्षिक से कम आय वाले जो बीपीएल कार्ड धारक परिवार हैं उनको ये बिजली का कनेक्शन इस योजना के अंतर्गत निःशुल्क दिया जाएगा। तो दोस्तों ये जो है 50 क्वेश्चन थे जीके के, इसी तरह से जो है ये सीरीज कंटिन्यू रहेगी। और योजनाएं चाहे कितनी भी पुरानी हो, योजनाएं हमेशा इंपॉर्टेंट होती हैं, इसलिए योजनाओं को करंट से ज़्यादा जोड़ने की ज़रूरत नहीं। और योजना में क्या प्राविधान है ये बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर क्वेश्चन को दूसरे फॉर्म में पूछ लिया तो आपके लिए मुश्किल हो सकती है। इसलिए हमेशा योजना पढ़ते समय योजना में जो प्राविधान होता है उसको ज़रूर ध्यान रखें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार, धन्यवाद।